Hello everyone, this is Ankita and welcome to Techno Lore. So एक बार फिर से जुड़ चुके हैं हम आप सभी के साथ और डिस्कस करेंगे यहाँ पर cits अपडेट्स के बारे में। सो, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के यहाँ पर डाउट हैं cits new admission को लेके या फिर जो आपका cits है उसके कुछ अपडेट्स आपके यहाँ पर निकल के आए हैं, उन सभी अपडेट्स को यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। सो, वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपके जितने भी डाउट्स हैं वो यहाँ पर क्लियर हो जाएं अपडेट से रिलेटेड। साथ में अगर आपका कोई और डाउट रहता है तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं ताकि जो भी आपके डाउट्स हैं उसे आप पूछिए और कोशिश करूँगी कि उन डाउट्स के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाकर आपके जितने भी डाउट्स हैं उसको यहाँ पर क्लियर किया जा सके। सो, अपडेट जो है आपका वो बेसिकली उन सभी स्टूडेंट्स के लिए, इनफैक्ट आप बोल सकते हो कि ये गुड न्यूज़ है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने cits करना है और साथ में अभी कुछ दिन पहले यानी कि दिसंबर लास्ट में आपका एक नोटिफिकेशन आया था जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने जनवरी में पूछा था कि मैम अगर इस बार cits करना है तो वन ईयर एक्सपीरियंस जो है वो आपका यहाँ पर मांगा जा रहा है। ऐसा कुछ नोटिफिकेशन जो है वो आपका यहाँ पर जनवरी और दिसंबर के पास आया हुआ था। तो ये जो आपका नोटिफिकेशन था वो यहाँ पर आपका निकला था कि अगर अभी आपको cits करना है सो डेट आपका वन ईयर का जो एक्सपीरियंस है वो आपका मैंडेटरी है। अगर वो नहीं है तो फिर आप cits का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसे देने के लिए एलिजिबल नहीं हो, ठीक है। तो ऐसा नोटिफिकेशन था और अभी ये चीज़ आपका अपडेट हो चुका है। तो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ ये है कि वापस से चीज़ें अपडेट हुई हैं और अभी आप यहाँ पर देखोगे तो एंट्री क्वालिफिकेशन, ठीक है, अभी ऑफिशियल प्रोस्पेक्टिव नहीं आया है लेकिन आपकी जो चीज़ें हैं वो आपकी चेंज हो चुकी। जहाँ पर यहाँ आप देखेंगे आईटीआई वाले स्टूडेंट्स के लिए जहाँ पर आपका वन ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया था कि वन ईयर एक्सपीरियंस होगा तभी आप फॉर्म फिल कर पाओगे, अभी ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपके रिमूव कर दी गई हैं। तो वापस से अगर आपका cits, cits आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना है तो अगर आपने आईटीआई पास आउट किया है, ठीक है, या फिर आपने अप्रेंटिसशिप भी की है तो भी आप cits का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो यहाँ पर दे सकते हैं। दैट्स मीन कि आपका यहाँ पर क्या है, जो वन ईयर का एक्सपीरियंस आपसे मांगा जा रहा था उसको अभी रिमूव कर दिया गया है, वो एक्सपीरियंस आपका हटा दिया गया है। तो विदाउट एक्सपीरियंस आप अपना cits का जो फॉर्म आएगा आपका, ठीक है, उसे आप फिल कर सकते हो। एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए सो that आपका जो भी एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो अच्छे से क्लियर हो जाए और जो भी आपका फर्स्ट चॉइस पे आपका कॉलेज है वहाँ पर आपको क्या है एडमिशन मिल जाए। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ऐसा कुछ भी आपका नोटिफिकेशन नहीं है। बाकी जितनी भी चीज़ें हैं जब तक आपका ऑफिशियल लेटर नहीं आ जाता तब तक आपकी क्लियर नहीं होंगी। सो डेट जो वन ईयर वाला था वो फंडा आपका यहाँ पर क्या है, रिमूव हो चुका है। तो वेट कर लीजिए, आपका ऑफिशियल लेटर जो है वो अप्रैल लास्ट या मई के फर्स्ट वीक तक या फिर मई के मिड तक आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है। तो तब तक के लिए वेट कीजिए। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं सो डेट आप अपनी प्रिपरेशन करते रहिए, ठीक है। तो ये तो आपका था अपडेट से रिलेटेड। साथ में ही डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पर cits को कर सकते हैं। तो देखिए चीज़ें एकदम क्लियर हैं। अगर आप यहाँ पर इसी को देखते हो एंट्री क्वालिफिकेशन, राइट, तो अगर एंट्री क्वालिफिकेशन को आप देखते हो तो आपके पास डिग्री होना चाहिए जिस भी ट्रेड से आप एडमिशन लेना चाहते हो, ठीक है। या फिर आपके पास क्या है, डिप्लोमा होना चाहिए। डिप्लोमा आपका पॉलिटेक्निक का हो सकता है, यानी कि आपका थ्री इयर्स का डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए, या फिर आपने आईटीआई किया हुआ है, ठीक है। अगर ये थ्री थिंग्स हैं, राइट, अगर आप आईटीआई स्टूडेंट्स हो, डिप्लोमा स्टूडेंट्स हैं एंड आप डिग्री होल्डर हो, सो डेट आप cits का एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हो और वन ईयर का जो कोर्स है आपका उसे आप यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हो। तो ये आपका क्या है कि उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो यहाँ पर क्या है कि cits कर सकते हैं। एक और आपका कन्फ्यूज़न रहता है, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का लगातार डाउट रहता है इस चीज़ को लेके कि जो अपेयरिंग स्टूडेंट्स हैं, मीन्स जो आईटीआई कर रहे हैं, क्या वो cits का फॉर्म फिल कर सकते हैं या फिर नहीं। देखिए cits की वीडियो मैं ऑलमोस्ट थ्री से फोर ईयर्स से यहाँ पर क्रिएट कर रही हूँ, तो हर बार रूल चेंज होते हैं। इससे पहले क्या था कि अपेयरिंग जो स्टूडेंट्स थे वो cits का फॉर्म फिल कर सकते थे, बट लास्ट ईयर कुछ चेंजेस हुए हैं तो उसमें आपका जो cits यानी कि अगर आपको करना है तो आप आईटीआई पास आउट होने चाहिए, क्योंकि वहाँ पर अपेयरिंग वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो अप्लाई नहीं कर पाए थे। तो ये आपका ऑफिशियल लेटर आने के बाद ही आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल पाएगा कि आप अपेयरिंग वाले फिल कर पाएंगे या फिर नहीं, क्योंकि हर साल ये रूल्स आपके आपस में चेंज होते रहते हैं, कभी आपका अलाउ होता है, कभी आपका अलाउ नहीं होता है। तो ये आपका ऑफिशियल लेटर के बाद ही आपको यहाँ पर करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल पाएगा, ठीक है। तो ये तो नॉर्मल डाउट्स थे आपके अपडेट के रिगार्डिंग। एक लास्ट क्वेश्चन काफ़ी टाइम से रेज हो रहा है जो यहाँ पर आपका है कि फॉर्म कब तक आपके आ सकते हैं। तो एक चीज़ ध्यान रखिए, अब जो भी आपके फॉर्म है वो आपके मई के बाद ही रिलीज़ होंगे, यानी कि जब आपका इलेक्शंस जो है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद ही आपके जो फॉर्म का नोटिफिकेशन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। वैसे भी हर ईयर आपका जो फॉर्म है वो मई के एंड में या फिर आपका क्या है कि जून के मिड तक, तो ये आपका करेक्ट इन्फॉर्मेशन है कि मई के एंड या जून के मिड तक आपका जो फॉर्म है वो आपका यहाँ पर फिल होता है। एंड सितंबर लास्ट या, अ, आपका सॉरी सितंबर फर्स्ट या अगस्त लास्ट वीक में आपका यहाँ पर क्या एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन कंडक्ट होता है। तो ये ध्यान रखिएगा, नोट करके रखिए आप डेट कि आपका मई जून तक आपका जो फॉर्म है वो आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो उसी हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन कीजिए। बाकी अगर कोई भी डाउट रहता है तो उसके लिए कमेंट सेक्शन में आप अपने कमेंट्स करके अपने डाउट्स को यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। साथ ही हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं ताकि जो भी फर्दर इन्फॉर्मेशन है वो आपको वहाँ पर मिल सके और स्टडी से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं आप वहाँ से आपस में डिस्कस कर सकते हो। तो आज के वीडियो को यहीं तक रखते हैं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, जेन्युइन लगा हो, तो चैनल को आप कर सकते हैं सब्सक्राइब, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेशन के साथ। तब तक के लिए रखिए आप सभी अपना ध्यान। Bye bye, take care.